हेलो डियर, लास्ट वीडियो में हम लोग देखे थे सिमिलर ऑफ triangles को, यानी कि दो ट्रायंगल कब कब सिमिलर हो रहा था, ठीक है, उसी के क्राइटेरिया को हम लोग लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे। और अभी इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि उसी दो सिमिलर ट्रायंगल का, उसी दो सिमिलर ट्रायंगल का जो है एरिया का रेशियो कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है, यानी कि किस कंडीशन में क्या कंडीशन गिवन रहेगा दोनों सिमिलर ट्रायंगल का कि उसका एरिया का रेशियो जो है वो क्या आएगा, ठीक है, वही हम लोग इसमें देखेंगे। यहाँ पर उसी के बेस पर जो है पांच थ्योरम है और पांचों का स्टेटमेंट यहाँ पर अभी लिखा हुआ है। उसको हम लोग सबसे पहले ओवरऑल जो है मतलब एक उसका वो देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद वन बाय वन उसको हम प्रूफ करेंगे। तो सबसे पहला जो इसमें थ्योरम कह रहा है वो है the ratio of the areas of two similar triangles, यानी कि दो सिमिलर triangles पहले यहाँ पर दिया हुआ इस तरह से। मान लेते हैं एक ट्रायंगल आपका ए बी सी है, ठीक, और दूसरा ट्रायंगल यहाँ पर डी ई एफ है, दूसरा ट्रायंगल यहाँ पर डी ई एफ है। कह रहा the ratio of the areas of two similar triangles, triangle कैसा है तो सिमिलर है, तो मान लेते हैं क्या ये दोनों ट्रायंगल जो है मेरा ट्रायंगल ए बी सी ये similar to triangle D E F, ये दोनों ट्रायंगल कैसा है सिमिलर है। तब जाकर के इसके एरिया का रेशियो यहाँ पर देखते हैं क्या होगा, ठीक है। तो area of triangle A B C by area of triangle D E F equals to, अब ध्यान से देखिएगा, triangle is equal to the ratio of the squares is equal to the ratio of the squares of their corresponding sides, मतलब उस दोनों ट्रायंगल के कोरस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होता है, ठीक है ना। उस दोनों ट्रायंगल के कोरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के इक्वल होता है क्या, उस दोनों ट्रायंगल के, ठीक है, उस दोनों ट्रायंगल का एरिया का रेशियो, यानी area of triangle A B C by area of triangle D F equals to हो जाएगा। यहाँ से कोरस्पॉन्डिंग साइड जो होगा वो इसमें क्या हो जाएगा, ए बी के कोरस्पॉन्डिंग साइड डी है और ए सी के कोरस्पॉन्डिंग साइड डी एफ है। वो कहाँ से कर रहे हैं, यहाँ पर जो दिया हुआ दोनों ट्रायंगल कैसा है सिमिलर है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग ए बी और डी कोरस्पॉन्डिंग होगा बी सी और ई एफ। तो यहाँ पर जो होगा अब ये, ये हो जाएगा आपका A B by D E का square equals to B C by E F का square equals to first and last बताए हुए थे A C by D F का स्क्वायर। तो ये था आपका फर्स्ट थ्योरम का स्टेटमेंट कि किसी भी दो ट्रायंगल का, किसी भी दो सिमिलर ट्रायंगल का अगर रेशियो का, अगर एरिया का रेशियो फाइंड करना रहता है, ठीक है, तो कुछ नहीं करना रहता है, उसमें क्या करना रहता है कि जो कोरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो होगा सिर्फ उसका स्क्वायर कर देना रहता है, ठीक है। जो कोरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो होगा, ठीक है, उसका स्क्वायर कर देंगे तो वहाँ से क्या आ जाएगा, दोनों सिमिलर ट्रायंगल के एरिया का रेशियो। अब सेकेंड का है इसमें, if the areas of two similar triangles, If the areas of two similar triangles are equal, जैसे यहीं पर ये दो आपका क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है, अगर इस दोनों सिमिलर ट्रायंगल का एरिया अगर इक्वल आ जाएगा, इस दोनों सिमिलर ट्रायंगल का अगर एरिया इक्वल आ जाएगा, तब देखिएगा क्या होगा। इस दोनों का अगर, इस दोनों सिमिलर ट्रायंगल का अगर एरिया इक्वल आ जाएगा, then, then the triangles are congruent, then the triangles are congruent. अगर दो सिमिलर triangles का एरिया अगर इक्वल आ जाएगा तब उस दोनों ट्रायंगल को हम लोग क्या बोल सकते हैं, congruent बोल सकते हैं, ठीक। नंबर थ्री है यहाँ पर, prove that the ratio of the areas of two similar triangles, prove that the ratio of the areas of two similar triangles, यहाँ पे क्या करना है, दो सिमिलर ट्रायंगल है उसके, अ, एरिया का रेशियो क्या होगा वही देखना है, ठीक है। Is equal to the ratio of the squares, ratio of the squares of their corresponding altitudes. तो यहाँ पर जो है, अब जो आपके पास ट्रायंगल है, ठीक, उसमें क्या बना हुआ पहले से एल्टीट्यूड्स, ठीक है ना, तो उस जिसमें कि एल्टीट्यूड बना हुआ, ठीक है ना, और ट्रायंगल कैसा है यहाँ पर, ट्रायंगल जो है आपका वो सिमिलर है, तब जाकर के उस दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होगा, तो इस थ्योरम के स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो है उस दोनों ट्रायंगल के एरिया का जो रेशियो होगा वो एल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होगा, ठीक है। यानी कि अगर हम यहाँ पर लिखते हैं इस तरह से, एक ट्रायंगल आपका ये हो गया और दूसरा ट्रायंगल ए बी सी और ये हो गया आपका डी ई एफ, ठीक है। तो यहाँ से हमको सबसे पहले ये कि क्या गिवन है, triangle A B C similar to triangle D E F, ये चीज़ स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि दोनों ट्रायंगल कैसा है, सिमिलर है। उसके बाद यहाँ पर ये कह रहा है area of triangle A B C by area of triangle D E F find करने, लेकिन कब, जब इस दोनों ट्रायंगल का एल्टीट्यूड सिर्फ गिवन रहेगा, ठीक है। तो एल्टीट्यूड मीन्स यही कि किसी भी एक वर्टेक्स से, किसी भी एक वर्टेक्स से ट्रायंगल के किसी भी एक वर्टेक्स से उसके अपोजिट साइड पर जो आप परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कीजिएगा, उसी परपेंडिकुलर लाइन को आप क्या बोलते हैं, उस ट्रायंगल का एल्टीट्यूड बोलते हैं, ठीक। जैसे कि यहाँ से एक लाइन ऐसे ड्रॉ किया जा रहा है साइड बी सी पर, तो इस लाइन ए डी को, सॉरी, इस लाइन ए एम को, इस लाइन ए एम को क्या बोलेंगे, इस ट्रायंगल का एल्टीट्यूड बोलेंगे। उसी तरह से इस वर्टेक्स डी से उसके अपोजिट साइड ई एफ पर एक लाइन परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया जा रहा है, तब जाकर के इस डी एन को क्या बोलेंगे, इस ट्रायंगल का एल्टीट्यूड बोलेंगे। तो यहाँ पर इस दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो फाइंड करना है, ठीक। तो यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ क्या दिया हुआ, एल्टीट्यूड दिया हुआ है, तो दोनों एल्टीट्यूड का जो है एल्टीट्यूड के रेशियो का स्क्वायर हो जाएगा, मीन्स कि A M by D N का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, A M square by D N square, A M square by D N square, ठीक है। ये आपका था क्या, एल्टीट्यूड जब गिवन रहेगा तब, और फर्स्ट थ्योरम जो आपका था उसमें सिर्फ और सिर्फ साइड गिवन रहेगा तब उसके एरिया का रेशियो, ठीक है। नेक्स्ट है नंबर फोर यहाँ पर, prove that the ratio of the area of two similar triangles, नहीं सिमिलर ट्रायंगल रहेगा, ठीक है, तभी वहाँ पर एरिया का बात किया जाएगा, is equal to the ratio of the squares, is equal to the ratio of the squares, यहाँ भी स्क्वायर्स यहाँ भी squares of their corresponding medians. अब यहाँ पर क्या दिया हो रहेगा, मीडियंस दिया हो रहेगा, तब क्या करेंगे, तो सबसे पहले ये कि मीडियंस बोलते हैं किसको, ठीक है। मीडियंस जो होता है वो किसी भी ट्रायंगल के वर्टेक्स, एक लाइन सेगमेंट होता है जो कि, जो कि किसी भी ट्रायंगल के वर्टेक्स अपोजिट साइड के, एक लाइन सेगमेंट होता है जो कि किसी भी ट्रायंगल के वर्टेक्स से अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइंट करता है, उसे को क्या बोलते हैं, मीडियंस बोलते हैं, ठीक। उसी को क्या बोलते हैं, मीडियंस बोलते हैं, ठीक। जैसे यहाँ पर एक ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल क्या है, डी ई एफ। एक ट्रायंगल आपका डी ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल आपका डी ई एफ, और इस दोनों ट्रायंगल का क्या है, एक एक मीडियंस दिया हुआ है। मान लेते हो मीडियंस यहाँ से ऐसे हो गया, यानी आपका ये क्या हो गया, मिड पॉइंट हो गया, और यहाँ से ये इसका मिड पॉइंट हो गया, यानी कि ए एम इस ट्रायंगल का मीडियन हो गया और डी एन इस ट्रायंगल का मीडियन हो गया। और ये दोनों ट्रायंगल है, कैसा ट्रायंगल है दोनों, ये सिमिलर ट्रायंगल है। Triangle A B C similar to triangle D E F, ये दोनों ट्रायंगल कैसा है, सिमिलर है। तब जाकर के इस दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो फाइंड करना है, तो area of triangle A B C by area of triangle D E F equals to, तो यहाँ भी एरिया फाइंड करना है, एरिया का रेशियो फाइंड करना है। इसमें क्या गिवन है, मीडियंस दिया हुआ है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना, बस मीडियंस के रेशियो का स्क्वायर कर देना है, ठीक है। मीडियंस के रेशियो का स्क्वायर यानी कि A M by D N का स्क्वायर। इस चीज़ को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, A M square by D N square. तो इस तरह से क्या आ गया यहाँ पर, एरिया का रेशियो जो कि मीडियंस के फॉर्म में है, ठीक है। अब नेक्स्ट कह रहा है यहाँ पर कि prove that the ratio of the areas of two similar triangles, फिर से वही सिमिलर ट्रायंगल्स है और उसके एरिया का रेशियो फाइंड करना is equal to the ratio of the squares of their corresponding angle bisector segment, corresponding angle bisector segment. अब यहाँ पर क्या समझना है, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट। तो एक थ्योरम था आपका क्या, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। तो वहाँ पर जो एंगल बाइसेक्टर का जो काम कर रहा था एक लाइन सेगमेंट, उसी को क्या बोलते हैं, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट बोलते हैं, ठीक है। उसी को क्या बोलते हैं, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट बोलते हैं।
जैसे कि आपका यहाँ पर दो ट्रायंगल इस तरह से, एक ट्रायंगल हो गया आपका ए बी सी और दूसरा हो गया ट्रायंगल आपका ये डी ई एफ, ठीक। अब यहाँ पर किसी भी एंगल को, ठीक है, किसी भी एक एंगल क्या करना है, उसको बाइसेक्ट करना है, और बाइसेक्ट होगा किससे, एक लाइन सेगमेंट से, और उसी लाइन सेगमेंट क्या बोलते हैं, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट बोलते हैं। मान लिया जाए कि यहाँ पर जो आपका एंगल बी है और यहाँ पर ये जो आपका एंगल ई है, इस एंगल बी को इस लाइन सेगमेंट से बाइसेक्ट कर दिए और इस एंगल ई को इस लाइन सेगमेंट से बाइसेक्ट कर दिए, तो अपोजिट साइड पर जो है जाकर के यहाँ पर जो मिलेगा, इस पॉइंट का नाम देते हैं एम और इसका नाम देते हैं, सॉरी इसका नाम पी दे देते हैं और इसका नाम क्यू, ठीक। तो यहाँ पर आपका ये इस ट्रायंगल का ये जो बीपी है, वो इस ट्रायंगल का ये जो बीपी लाइन है वो एंगल बी का एंगल बाइसेक्टर है, सॉरी वो इस ट्रायंगल का एंगल बाइसेक्टर है। उसी तरह से ट्रायंगल डी ई एफ में जो आपको ई क्यू लाइन सेगमेंट दिख रहा है वो इस ट्रायंगल का क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, ठीक। और वो किस एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल ई को बाइसेक्ट कर रहा है। और इस ट्रायंगल में जो है ये बीपी लाइन सेगमेंट है जो कि एंगल बाइसेक्टर है, वो इस ट्रायंगल के एंगल बी को बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक। तब जा करके, और हाँ एक कंडीशन क्या आती है, दोनों ट्रायंगल कैसे है, सिमिलर है, तब जा करके इसमें क्या फाइंड करना है, area ratio of area of triangle A B C by area of triangle D E F, ratio of the area of the triangle A B C and triangle D E F. तो यहाँ पर भी आपका ये जो एंगल बाइसेक्टर लाइन सेगमेंट है, ये जो आपका एंगल बाइसेक्टर है उसी के रेशियो के स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, उसी के रेशियो का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि B P by E Q का स्क्वायर। इसी चीज़ को हम लोग लिख सकते हैं और क्या, बी पी का स्क्वायर बाय ई क्यू का स्क्वायर। तो इस तरह से पांच थ्योरम था, ठीक है। और पांचों थ्योरम जो रिलेटेड था वो किससे था, ये से क्या बोलते हैं इसको, सिमिलरिटी से, ठीक है। और उसमें फाइंड क्या करना था, एरिया फाइंड करना था, एरिया का रेशियो फाइंड करना था, दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो फाइंड करना था। और इसमें एक खास बात क्या था सो पता है, इसमें आपका एक खास बात ये था कि एरिया चाहे कभी फाइंड करते हैं, ठीक है, तो मैक्सिमम जगह पर एरिया में जो है स्क्वायर वाला टर्म आपको दिखता ही दिखता है, ठीक है। मैक्सिमम जगह पर स्क्वायर वाला टर्म दिखता है, चाहे वो किसी का भी आप ले लीजिए या फिर उसका यूनिट स्क्वायर में ही आता है, ठीक है। उसके तहत जैसे अगर one by two into base into height भी लिखते हैं किसी भी ट्रायंगल का, तो one by two into base into height भी लिखते हैं। तो यहाँ पर बेस मान लीजिए क्या सेंटीमीटर में, ये भी सेंटीमीटर में, तो आखिरकार आपका जो यूनिट आता है वो किस में आता है, सेंटीमीटर स्क्वायर में आता है। चाहे आप सर्कल का ले लीजिए पाई आर स्क्वायर, उसमें भी स्क्वायर दिख जाता है। तो उसी तरह से आप एरिया जैसे ही कहीं दिखे, दिखे, ठीक है, तो माइंड में एक चीज़ क्या आना चाहिए, कहीं ना कहीं स्क्वायर होने वाला है, ठीक।
तो इस तरह से यहाँ पर जितना भी पांचों आपका जो स्टेटमेंट था, ठीक है, उसमें एरिया का रेशियो ही फाइंड करना था, ठीक। और हर एरिया के रेशियो जो फाइंड किए थे हर स्टेटमेंट का, ठीक है, उसमें स्क्वायर वाला टर्म दिख ही रहा था। तो फर्स्ट कंडीशन जो था उसमें क्या था कि उसमें जो हम एरिया जो फाइंड किए थे एरिया का रेशियो, उसमें क्या आ रहा था, साइड का स्क्वायर आ रहा था, ठीक है। उसमें क्या आ रहा था, साइड का स्क्वायर, ठीक है, यानी साइड के रेशियो का स्क्वायर। सेकेंड में क्या था, सेकेंड में क्या था आपका एल्टीट्यूड था, तो उसमें क्या आ रहा था, एल्टीट्यूड का स्क्वायर कर रहे थे। उसके बाद फिर क्या था, मीडियंस था, तो मीडियंस का स्क्वायर कर रहे थे, कोरस्पॉन्डिंग मीडियंस का स्क्वायर कर रहे थे। उसके बाद फिर क्या था, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट था, तो एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट का स्क्वायर कर रहे थे, एंगल बाइसेक्टर सेगमेंट का स्क्वायर कर रहे थे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट इसमें स्टेटमेंट ये था कि अगर किसी भी दो सिमिलर ट्रायंगल का, अगर किसी भी दो सिमिलर ट्रायंगल का एरिया अगर इक्वल हो जाए, किसी भी दो सिमिलर ट्रायंगल का अगर एरिया इक्वल हो जाए, तब उस दो सिमिलर ट्रायंगल को हम क्या बोलेंगे, congruent ट्रायंगल बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर पांचों थ्योरम को हम लोग शॉर्टकट में एक झलक में देख चुके थे, ठीक है, देख चुके हैं। इसके बाद हम लोग one by one next video में हर एक थ्योरम को प्रूफ करेंगे।